तो स्वागत है आपका डॉक्ट हब के स्पेश्यालिटी फोकस सीरीज में जहां पे हम डिफरेंट हेल्थ केर स्पेश्यालाइजेशन को एक सिंपल लेंग्वेज में समझते हैं आज का हमारा टोपिक है मेडिकल अफेर्स और मैं डॉक्टर संदीप पतेल फाउंडर और एट डॉक्ट हब शुरू करते हैं आज का टोपिक मेडिकल अफेर्स को बाकी नामों से भी जाना जाता है जैसे कि मेडिकल साइन्स लाइजन, MSL, मेडिकल एडवाईजर और मेडिकल मार्केटिंग यूज्वली ये फार्मासिटिकल कंपनी में ज्यादा दिखने को मिलता है इस डिपार्टमेंट का काम होता है to simplify medical science for different stakeholders, stakeholders like sales team, marketing team और professionals जो भी उस कंपनी में बाकी डिपार्टमेंट में work कर रहे हैं patients, doctors, healthcare enterprises, established जहां पे भी company के product और company के related जो भी scientific material और उसका communication हो रहा है उनको simplify करना और ये department doctors के साथ भी engage करता है उनको industry और नए-नए research के बारे में updates देना जो भी नई product आ रही है, research product है या molecules है उनको different clinical aspect के बारे में convey करना एक और एक discussion इस्टाबलिस करना अब ये medical affairs department में काम कौन कर सकता है तो usually ये medical graduates और doctors होते हैं जिनका background होता है MBBS या MD और किसी भी specialization में है PharmD मतलब जिनोंने doctor of pharmacy किया है वो भी इसमें work करते हैं कुछ ऐसे जो M-Pharm के बाद भी लोग इसको pursue कर सकते हैं अगर आपका clinical pharmacy के related ज्यादा उसमें knowledge और interest है तो वो भी M-Pharm के बाद भी लोग इसको pursue करते हैं पर most जो भी priority होती है pharmaceutical company की वो medical graduates और doctors की ज्यादा होती है अब अगर किसी को ये pursue करना है तो कौन-कौन से courses available है इस field में एक है post graduate diploma in pharmaceutical medical affairs management दूसरा है board certified medical affairs specialist BCMAS युज़ली ये United States में जो examination के बाद जो एक credentials प्रोवाइड होता है वो होता है BCMAS तिसरा है medical affairs competency certificate चोथा है certificate course in medical affairs और इससे ज्यादा अगर आपको medical affairs के बारे में complete overview चाहिए तो हमने doctor talks पे doctor Mohit Changani के साथ एक पूरा podcast discussion detail में किया हुआ है वो already इस medical affairs field में काम कर रहे हैं तो उन्होंने बहुत से insights शेयर किये हैं आप जरूर से check out कर सकते हैं वो वीडियो और ऐसे ही हम healthcare specialization के बारे में बात करते रहेंगे comment में हमें जरूर से बताईए ऐसी कौन से speciality के बारे में आपको जानना है और stay tuned with doctor health care में career to his doctor